हेलो दोस्तों नमस्कार, MK technical solution में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग जानने वाले हैं पैकेज एयर कंडीशनिंग है। इसमें हमारा कंप्रेसर तुरंत जैसे हम लोग आइसोलेटर ऑन करेंगे इसका मेन तुरंत हमारा कंप्रेसर पहले स्टार्ट हो जाता है, ब्लोअर बाद में स्टार्ट होता है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम हो रहा है, क्यों हमारा कंप्रेसर पहले स्टार्ट होता है? तो इसमें कंप्रेसर अगर पहले स्टार्ट हो रहा है तो हो सकता है कि इसका वायरिंग में कुछ प्रॉब्लम होगा, हो सकता होगा कि इसका कॉन्टेक्टर स्टक हो गया होगा, हो सकता होगा कि इसका में जो टाइम डिले स्विच लगाया गया है वो ख़राब हो गया होगा। यानी इसमें कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम है जिसके वजह से हमारा ब्लोअर स्टार्ट होने से पहले ही कंप्रेसर स्टार्ट हो जाता है। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चेक करते हैं। तो अभी मैं आप लोग को दिखा दूं, यहाँ पे देख सकते होंगे कि हमारा कंप्रेसर नंबर 2 है जो रनिंग है और इसका कॉन्टेक्टर भी कैच है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसका आइसोलेटर को पावर बंद करके देखेंगे कि हमारा कॉन्टेक्टर रिलीज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो अभी आप लोग देख सकते होंगे कि हम लोगों ने पावर को ऑफ कर दिया है। तो ऑफ करने के बाद आप लोग देख सकते होंगे कि हमारा कॉन्टेक्टर रिलीज भी हो गया है, यानी कि हमारे कॉन्टेक्टर में कुछ प्रॉब्लम नहीं है, यानी कुछ ना कुछ दूसरा इसमें प्रॉब्लम है, या तो कनेक्शन में इसका कुछ भी बाईपास हो गया है, या तो इसका जो सेफ्टी डिवाइस इसमें है कुछ भी शॉर्ट करके पावर पासिंग हो रहा है इसमें। तो चलिए हम लोग चेक करते हैं स्टेप बाय स्टेप करके। सबसे पहले तो हम लोग कॉन्टेक्टर से स्टार्ट करेंगे। हो सकता होगा कि हमारे जो कॉन्टेक्टर में यहाँ पे पावर कंटिन्यू मिल रहा होगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, कंटिन्यूटी पे चेक करते जाएंगे। कंटिन्यूटी पे चेक करने के बाद उसके बाद हम लोग इसको चालू करके वोल्टेज में चेक करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जो हमारे कॉन्टेक्टर में पावर आ रहा है प्लस पावर, निगेटिव पावर को छोड़ते हैं, क्योंकि इसमें माइनस जो होता है न्यूट्रल इसका है, न्यूट्रल उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, हमको इसमें फेस को ट्रेस करना है। तो फेस पावर आप लोग देख पा रहे होंगे कि हमारा A1 में लगा है फेस पावर। अब ये पावर सीधा हमारा कहाँ पे आया है, टाइम डिले स्विच से आया है। अब हम लोग इसमें चेक करेंगे, फर्स्ट टाइम डिले में कंटिन्यूटी मार के देखेंगे कि हमारा यहाँ पे बराबर कंटिन्यूटी में इस समय हमारा बंद कंडीशन में कंटिन्यूटी नहीं मिलना चाहिए। जब ये रनिंग में रहता है, जब इसमें पावर आउटपुट रहता है, उसी टाइम इसमें से हमको कंटिन्यूटी मिलना चाहिए, ना कि बंद कंडीशन में कंटिन्यूटी नहीं मिलना चाहिए। तो अभी हम लोग फर्स्ट इसी में कंटिन्यूटी मार के चेक कर लेते हैं। अगर इसमें कंटिन्यूटी मिलता है तो यानी कि हमारा टाइम डिले स्विच ही खराब है। अगर कंटिन्यूटी नहीं मिलता है तो यानी कि हमारा टाइम डिले स्विच सही है, इसमें दूसरा कुछ भी और प्रॉब्लम है। तो अभी हम लोग फर्स्ट इसमें कंटिन्यूटी ले लेते हैं पहले एक बार। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि अभी हम लोग यहाँ पे देखिए, अभी हम लोग चेक कर रहे हैं तो हमारा यहाँ पे कंटिन्यूटी बता रहा है, यानी कि ओम्स बता रहा है।
यानी कि जब हमारा सिस्टम बंद रहता है तो बंद कंडीशन में यहाँ पे कंटिन्यूटी नहीं मिलना चाहिए, क्योंकि अगर बंद कंडीशन में कंटिन्यूटी मिल रहा है तो यानी कि ये जो टाइम डिले स्विच है ये शॉर्ट हो गया है, जिसके वजह से इसमें कंटिन्यूटी मिल रहा है। सबसे पहले हम लोग इसका डायग्राम में देख लेते हैं। जैसा कि इसका मैं आप बताया कि अगर ये बंद कंडीशन में ये दोनों पे कंटिन्यूटी बताएगा उसी टाइम ये ख़राब है। तो यहाँ पे देख सकते होंगे कि इसका डायग्राम में ये हमारा जो 15 नंबर है ये हमारा कॉमन पॉइंट है और ये है NO point है और ये NC point है। जब बंद कंडीशन में रहेगा तो हमारा इस पे से और इस पे कंटिन्यूटी मिलना चाहिए, ना कि इस पे से इस पे कंटिन्यूटी मिलना चाहिए। अगर हमारा बंद कंडीशन में इस पे से इस पे कंटिन्यूटी मिल रहा है तो यानी कि ये खराब है। बंद कंडीशन में और ये हमारा कॉमन टू NC पे अगर कंटिन्यूटी नहीं मिल रहा है तो भी खराब है, क्योंकि इस पे बंद कंडीशन में कंटिन्यूटी इस पे मिलना चाहिए और रनिंग कंडीशन में कंटिन्यूटी हमारा इस पे मिलना चाहिए। तो अभी हमारा सिस्टम बंद है तो हम लोग इस पे से इस पे चेक करेंगे कंटिन्यूटी मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे देखिए अभी हम लोग चेक कर लेते हैं फर्स्ट। तो यहाँ पे देख सकते होंगे कुछ भी कंटिन्यूटी नहीं मिल रहा है, यहाँ पे देख सकते होंगे आप लोग, यानी कि हमारा ये स्विच खराब। अभी हम लोग इस पे देखते हैं कंटिन्यूटी आ रहा है क्या। तो देखिए यहाँ पे हम लोग चेक कर रहे हैं कॉमन टू NO पे चेक कर रहे हैं तो यहाँ पे कंटिन्यूटी बता रहा है, यानी कि हमारा जो ये टाइम डिले स्विच है खराब हो गया है, जिसके वजह से ही हमारा कंप्रेसर, जैसे हम लोग आइसोलेटर ऑन करते हैं तुरंत हमारा कंप्रेसर स्टार्ट हो जाता है। तो अभी हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, इसको चेक करने के लिए एक और आइडिया मैं बताता हूँ आप लोग को। तो अभी आप लोग देख सकते होंगे कि हम लोगों ने पावर को ऑन किया है तो हमारे यहाँ जो ब्लोअर मोटर का कॉन्टेक्टर कैच हो गया है और ब्लोअर मोटर नॉर्मली वर्किंग में है और हमारा कंप्रेसर जो डायरेक्ट तुरंत स्टार्ट हो जा रहा था, अभी हमारा कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हुआ, क्योंकि इसका हम लोग केबल है जो कॉइल बोल्ट है यहाँ से डिस्कनेक्ट करके रखे हैं, जिसके वजह से हमारा अभी कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हो गया है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, दूसरा तरीका इसका क्या है चेक करने का। अब हम लोग इसमें देख सकते होंगे कि इसमें 60 सेकेंड पे इसमें राइटिंग है, 60 सेकेंड पे इस पर सेट पॉइंट है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें चेक करेंगे, उसी कंडीशन में अगर यहाँ से पावर पासिंग नहीं मिलेगा तो यानी कि हमारा ये सही है। अगर पावर पासिंग नहीं मिलेगा तो यहाँ सही है, अगर पावर पासिंग मिल रहा है तुरंत यानी कि हमारा ये खराब हो गया है। तो अभी हम लोग चेक कर लेते हैं फर्स्ट वोल्टेज इसको। अभी हम लोग देखिए इसका वोल्टेज चेक कर लेते हैं पहले यहाँ पे। तो देख सकते होंगे इसका कॉमन में हमको 220 वोल्ट मिलता है, इसका NO में यहाँ पे देख सकते होंगे इसका NO में भी हमको वोल्टेज मिल रहा है, यानी कि हमारा यहाँ पे देख सकते होंगे कि NO में भी इसका वोल्टेज मिल रहा है, यानी कि हमारा जो टाइम डिले स्विच है ये खराब हो गया है पूरी तरीके से, जिसके वजह से हमको पावर इसमें से तुरंत पासिंग हो जाता है। न कि इसमें देखिए अभी यहाँ पे मैं आप लोग को बता दूं, यहाँ पे देखिए इसका कमांड भी नहीं है, आप लोग को मैं अभी दिखाता हूँ। यहाँ पे देख सकते होंगे देखिए यहाँ पे इसको कमांड भी नहीं है, 0 0 वोल्टेज आ रहा है, लेकिन फिर भी जो ये पावर हमारा पासिंग के लिए हम लोग यूज करते हैं, ये पावर तुरंत यहाँ से पास कर दे रहा है। ये भी एक तरीका है, इसमें हम लोग चेक करेंगे यहाँ पे अगर कॉइल बोल्ट नहीं है और फिर भी यहाँ से हमको पावर पासिंग मिल रहा है तो भी अगर ये टाइम डिले स्विच हमारा खराब हो गया, यानी कि इसका जो रिले है वो स्टक हो गया है या तो शॉर्ट हो गया है, जिसकी वजह से यहाँ से पावर पासिंग कर रहा है। ओके दोस्तों, तो आप लोग को अगर इस टाइप का कुछ भी फॉल्ट मिले तो आप लोग सबसे फर्स्ट सिस्टम को बंद कर लें। बंद करने के बाद उसमें कंटिन्यूटी में चेक करें। तो कंटिन्यूटी में चेक करें, फर्स्ट आप लोग अपने कंप्रेसर का कॉन्टेक्टर के पास से ही स्टेप शुरू करेंगे तो आपको जल्दी से प्रॉब्लम मिल जाएगा। ओके दोस्तों, तो आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।